दुख बहुत सारा है, उस दुख को काटना इतना सरल बात नहीं है पर दीरे दीरे कटेगा ये निश्यत है, एक कटोरा भरकर कोई तुमको घी दे दे इत्ता वड़ा भगोना भरकर कटोरा भरकर और कहे किलो साथ इत्ता घी तो तुमें पीना ही पड़ेगा तो तुम पी नह करते हैं, साथ हमारे बस का नहीं एक काम करो करे खों को आटे में आटे में हैं, आटे में मिलाया और उसका सीरां तो इक वहतु कि एक दो कटोरा घी भी सीरे में हलुए में तुम खा सकते हो उसी तरह दुख अगर बड़ा है कटोरा भर कर दुख है तो उस दुख को डारेक्ट नहीं पी सकते उस दुख को तुम इतनी जल्दी निमारण नहीं कर सकते उस दुख को तुम इतनी जल्दी समाफ्त नहीं कर सकते है इसलिए एक काम करो कटोरा भर कर अगर घी है वो नी पी सकते तो उसको आठे में सेह कर हलुआ बना कर, सीरा बना कर खा जाओ, एक कटोरा घी अराम से खा जाओ गे, पर डारेक्ट नहीं पी सकते उसी तरह दुख एक कटोरा भरकर है वो समाप्त नहीं हो रहा तो उसको भगवान संकर की शर्णा गती में ले जाकर छोड़ना चालू करो उसको भी आठे में सिखना चालू करो थोड़ा भजन चालू करो थोड़ा किर्टन चालू करो थोड़ा मंतर जाप चालू करो, थोड़ा इसमर्ण चालू करो, थोड़ा भगवत भजन करना चालू करो, और उसमें मिलता जाएगा दुख, थोड़ा थोड़ा दुख मिलता जाएगा, तो वो दुख तुम जेल सकोगे, और जीवन में फिर खुशियां सम्मुख में आ एक कटोरा भरकर कोई तुमको घी दे दे इत्ता वड़ा भगोना भरकर कटोरा भरकर और कहे किलो साथ इत्ता घी तो तुम्हें पीना ही पड़ेगा तो तुम पीनी सकते नहीं नहीं साब हमारे बसका नहीं एक तार कटोरा भर कर घी कोई पिया है हम से नहीं पीते बनेगा फिर क्या करोगे तो कोई चतुर गुरु के पार जाओगे तो वो गुरु कहज़ेगा एक काम करो कटोरा भर कर घी है और उसको पीना है तो एक काम करो उसको आटे में सेको आटे में मिलाओ और उसका सीरा बनाओ उसका हलुआ बनाओ सीरा हलुआ बनाओगे तो एक कटोरा घी क्या दो कटोरा घी भी सीरे में हलुए में तुम खा सकते हो उसी तरह दुख अगर बड़ा है कटोरा भर कर दुख है तो उस दुख को डारेक्ट नहीं पी सकते उस दुख को तुम इतनी जल्दी निमारण नहीं कर सकते, उस दुख को तुम इतनी जल्दी समाक्त नहीं कर सकते, इसलिए एक काम करो, कटोरा भरकर अगर घी है और नहीं पी सकते, तो उसको आटे में सेख कर, हलुआ बना कर, सीरा बना कर, खा जाओ, एक कटोरा घी अराम से पर दारेक्ट नहीं पे सकते, उसी तरह दुख एक कटोरा भर कर है उसी तरह ना Feels उसको भगवान संकर की शिर्णा गती में ले जाकर छोड़ना चालू करो उसको भी आटे में सिखना चालू करो थोड़ा भजन चालू करो थोड़ा पिर्तन चालू करो थोड़ा मंतर जाप चालू करो थोड़ा इसमर्ण चालू करो थोड़ा भगवत भचन करना चालू करो और उसमें मिलता जाएगा दुख थोड़ा थोड़ा दुख मिलता जाएगा तो वो दुख तुम जिल सकोगे और जीवन में फिर खुशियां सम्मुक में आ जाएगी